हालो फ्रेंट्स वेलकम टो आई चैनल स्टडी फोर यू सोगाई जैसा कि आज आज आपका UP SSSC पेट का 15 अक्टूबर का इबनिंग सिप्ट का पेपर हो गया दोस्तों जिसका जो है मैं आपको बिल्कुल 100% accurate answer के साथ जो है इस वीडियो मैं बताऊंगा तो देख लेते हैं कि किस परकार के जो है आज आपके 15 अक्टूबर के इबनिंग सिप्ट के एक्जाम में जो है प्रेस्ट ने पूछे गया है उससे पहले एक बात और दोस्तों कि जिनोंने भी अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो UPSSAC पेट से रिलेटेड पलपल की अपडेट के लिए जो है चैनल को सब्सक्राइब जरू कर दिएगा और बगल में ही आपको एक बैल ऐकन यानी घंटे का निसान भी दिख रहा होगा तो आप उसे भी जो जरूर प्रेस कर दिजेगा तो चले विडियो को स्टार्ट करते हैं तो आज का जो आपका पहला कोश्रे ना था कि 1930 में महात्मा गांधी द्वारा सविने अवग्या अंदोलन सुरू करने का कारण क्या था तो देखे ब्रेटी सासन की बुराईयों को दूर करने के लिए ग्यारस उतरी कारिक्रम वाली एक पत्र के माध्यम से जो है वासरै को बताना महात्मा गांधी द्वारा सविने अवग्या अंदोलन सुरू करने का मुख्य कारण था तो आप्सन बी आपका करेक्ट एंसर होगा नेक्स्ट कोश आपका आप रहा था कि निमनलिखित में से कौन सा 1857 के विद्रो का परिनाम रहा था तो देखे 1857 के विद्रो का जो परिनाम था न वो इस्ट इंडिया कंपनी की सक्तियों को ब्रेटिस क्राउन में जो है हस्तांतरी जो है वो कर दिया गया था तो आप्सन ए आपका करेक्ट एंसर होगा निमनलिखित में से कौन प्रिथवी का सबसे बड़ा अंतहस्तलिय जल निकाय है तो देखे प्रिथवी का सबसे बड़ा जो अंतहस्तलिय जल निकाय है यह आपका कैस्पियन सागर है तो कैस्पियन सागर आपका करेक्ट एंसर होगा निमनल इखित में से कौन स्वतंत्र भारत का पहला भारतिय गवर्नर जेनरल था तो देखे स्वतंत्र भारत के जो पहले भारतिय गवर्नर जेनरल थे न ये आपके सीर राज गुपाल चारी थे तो सीर राज गुपाल चारी आपका करेक्ट एंसर होगा नेक्स्ट कोश आपके आप रहा था कि निमने लिखित में से किस अधिनियम द्वारा बर्मा को भारत से अलग है ना ये भारत सरकार अधिनियम 1935 के तहट किया गया था तो आप्सन ए आपका करेक्ट एंसर होगा नेक्स्ट कोश आपके आप रहा था कि भारत को ब्रेटिस नियंतरन से मुक्त करने के लिए भारती रास्ट्रे सिना यानि आई एन ए का जो गठन है ना ये किस ने किया था तो देखें इंडियन नैसनल आर्मी का जो गठन है ना ये मोहन सिंग के द्वारा किया गया था तो मो मद्य पर्देश राज्य में पाहे जाते हैं तो मद्य पर्देश आपका correct answer होगा next question आपका यहाप रहा था कि सामान्य वर्सा में आचानक वृद्धी हो जाती है और कई दिनों तक लागतार जारी रहता है इस मौनसुन को जो है क्या कहा जाता है तो देखे सामान्य वर्सा में आचानक वृद्धी हो जाती है और कई दिनों तक लागतार जारी रहता है इस मौनसुन को जो है यह बस्ट यानि प्रसफोट फटना यह जो है कहा जाता है तो option C आपका correct answer होगा next question आपका यहाप रहा था कि GMT का पूर्न रूप पूछा गया था तो देखे GMT का पूर्न रूप होता है वो आपका green which main time होता है तो option B आपका यहाप एक correct answer होगा next step का यहाप रहा था कि प्रती 1000 लोगों पर जिविद जन्मों की वार्षिक संख्या को जो है किस नाम से जाना जाता है तो देखे प्रती एक हजार लोगों पर जीवित जैनमों की वार्सिक संख्या को जो है ये कुल प्रेज़न दर के नाम से जाना जाता है तो option C आपका correct answer होगा 1979 में कितनी परमुख नीजी बैंकों का रास्टे करन किया गया था तो देखे 1979 में ये जो आपका 14 बैंकों का रास्टे करन किया गया था तो 14 आपका correct answer होगा 1991 के आर्थिक सुधारों के बाद जो है किस उद्योग विसेस रूप में सारवजनिक छेतर के लिए ये आरच्छी थे तो ये जो आपके परमानू उर्जा उत्पादन थे ना ये उद्योग विसेस रूप से जो है सारवजनिक छेतर के लिए आरच्छी थे तो option B आपका correct answer ह होगा next question आपका याप रहा था कि किस योजना आयोग के अंतीम उपाद्यास थे तो देखें योजना आयोग के जो अंतीम उपाद्याच है ये आपके मांटेंग सिंग एहलू वालिया थे तो option A आपका correct answer होगा next आपका याप रहा था कि निमने लिखीत में से कौन सा जो है ना भारत का सबसे बड़ा नियोगता है यानि largest employer जो है वो किस sector में आते हैं तो ये आपके primary sector यानि प्राथमिक छेतर में आते हैं तो option A आपका correct answer होगा निमने लिखीत में से किस राज जी को जो है हरित करांती के लिए भारत में आरंब अस्तल के रूप में चुना गया था तो ये जो आपका पंजाब राज जी को जो है हरित करांती के लिए भारत में आरंब अस्तल के रूप में जो है वो चुना गया था तो पंजाब आपका correct answer होगा नेक्स्ट कोश आपका याप रहा था कि निमने लिखीत में से कौन सा अनुछेद अलप संक्यकों के हीतों का स माध्यम से संभिधान में कौन सा नया DPSP यानि राज्ये निर्देशक सिधान्त को जो है वो जोड़ा गया था तो देखे 42 संभिधान संसोधन के माध्यम से आपके जो है आई स्थीती सुविधाओं और अफसरों में असमानताओं को कम करने की राज जी की जो है आफसकता यह जो आपका DPSP में जोड़ा गया था तो आपसन D आपका करेक्ट एंसर होगा नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता कि निमने लिखित में से कौन सा मौलिक करतब्य है तो देखे सारवजनिक संपती की सुरच्छा करना वैग्यानिक दृष्टी कौन और मानवाद विक्सित क भारत की संप्रबूता अखंडता और एक्टा की रच्छा करना यह सभी जो आपके मौलिक करतब्य हैं तो आपसन A यह सभी आपका करेक्ट एंसर होगा नेक्स्ट विख आपका यह अपर आता है कि सभी अमलों में सामान तत्तू होता है तो देखे समी अमलों में जो सामान आपके हाइड्रोजन होते हैं तो हाइड्रोजन आपका करेक्ट एंसर होगा नॉन स्टीक खाना पकाने के बरतन से कौन सा लिपीत होता है तो देखे नॉन स्टीक खाना पकाने के बरतन यह आपके टैफलोन से जो लिपीत होते हैं तो टैफलोन आपका करेक्ट एंसर होगा अनुछे 245 के recording, यह संसत का क्या कार्य होता है तो देखे अनुछे 245 के recording कानून बनाना, यह संसत का कार्य है तो कानून बनाना आपका correct answer होगा next अप के हमग उनिकल आएता कि सरकारिया आयोग निम्ने लिखित में से किसे संबन्दित है तो देखें यह जो आपका सरकारिया आयोग है ना यह केंद्र और राज्य संबंद से जो यह आपका संबंदीत है तो option B आपका correct answer होगा next अपका यहाप रहता कि प्रकास वर्स किसका एक माप होता है तो देखें light year is a measurement of यह जो आपका तारकिये दूरी का एक माप होता है तो option D आपका यहाप एक correct answer होगा बहुत सारे बच्चे जो speed of light मारे हैं तो यह जो आपका गलत हो जाएगा option D आपका सही होगा देखें आप जो आपके math के प्रेशन आगे तो math के प्रेशन को जो है मैंने 100% accurate जो आपके लिए solve किया हूँ तो अब मैं इस वीडियो में समझाओंगा नहीं क्यूंकि आपका जो time हो बहुत ज़्यादा लेंदी हो जाएगा तो question number 24 का जो आपका right answer होगा ना मैंने solve किया है तो option A आ रहा था option A आपका correct answer होगा 25 की बात कर ले तो 25 का जो correct answer आ रहा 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 वो हमारा 5% आ रहा option B जी नोने लिगा है उनका यहाँ पे सही होगा निम्नली कित में से कौन सबसे बुद्धिमान अस्तंधारी होता है तो देखे सबसे जो बुद्धिमान अस्तंधारी होता है यह आपका डॉल्फीन होता है तो option C आपका correct answer होगा नेक्स्ट अप का यह आप रहा था कि पादे का विकास यह किससे प्रभावीत होता है तो देखें पादे का विकास है यह प्रकास की गुनवता मातरा और अवदी पर यह प्रभावीत होता है तो option A आपका यहापर correct answer होगा next आपका reasoning से pressure ने दिया गया था sorry यहाँ पर math से pressure था कि दिये गया भिन आपके भिन ने दिये गया थे और इसमें बताना था कि सबसे बड़ा कौन सा है तो देखें मैं आपको बता दो कि इस question को मैंने solve किया है तो सबसे बड़ा जो आपका भिन है ना वो आपका 11 by 13 है option D आपका correct answer हो उसके बाद फिर से आपका एक root से pressure math में पूछा गया था तो minus root 5 by 2 आपका यहाँ जो 5 minus 2 आएगा ठीक है minus root 5 minus 2 option B आपका correct answer हो आगा उसके बाद आपका 308 125, 45, 120 और 102 का average यानि औस पूछा गया था तो देखें इसका जो average आएगा ना वो आपका 140 आएगा मैंने इसको solve किया था तो 140 आपका correct answer होगा अस्थावर का जो विलोम सब्द पूछा गया था तो देखें अस्थावर का जो विलोम सब्द होता है ना वो आपका जंगम होता है तो option A आपका correct answer होगा, बिल्ली को पहले ही दिन मारनी चाहिए, इसका अर्थ क्या होता है, तो देखें, बिल्ली को पहले ही दिन मारनी चाहिए, इसका जो अर्थ होता है, वो भैका समन सुरू में ही जो है, खट देना चाहिए, option B आपका correct answer होगा, उसके बाद जो आपका स्व तो option A और यह आपका इर्थी का मतलब क्या होता है तो विक्न होता है तो option B आपका correct answer होगा, इस वर में विस्वास रखने वाला इस सब्द समू के लिए एक सब्द बताना था, तो देखे जो इस वर में विस्वास रखता उससे क्या कहा जाता है, तो आस्तिक कहा जाता है और तो इस वर में विस्वास नहीं रखता, उसे जो है नास्तिक कहा जाता है, तो option A आपका correct answer हो, उसके बाद जो आपका question number 36 and 37 में, आपको जो है पैसे पढ़ना था, और पैसे पढ़कर जो आपको जवाब देना था, तो देखें मैंने पैसे पढ़ लिया है, तो question number 36 का जो answer उसके बाद जो आपका term का सिनोनीम पूचा गया था, तो देखें के term का सिनोनीम वोता आपका क्या होता है, तो decayal होता है, option B आपका correct answer होगा, choose the correct अंटूनीम आपको rapid का अंटूनीम पूचा गया था, तो देखेंर रैपिट का जो मतलब होता वो तläजी से होता है, तो इसक जो one word substitution होगा वो आपका optimist होगा, option D आपका correct answer होगा, उसके बाद आपका reasoning से प्रशना है था कि एक तस्वीर की और इशारक करते हुई, वे A ने जो अपने दोस्त B से कहा, वो मेरी मा के पीता की इकलौती बेटी है, ए फोटोग्राफ वाले वैक्ति से किस परकार से संबंदी तो आपका बेटा से संबंदी था, यानि रिलेशन पूछा गया था, तो बेटा option A आपका correct answer होगा, नेक्स्ट आपका दो कथन दिये गया थे, और पूछा गया था कि इन में से कौन सा सही संबंद से दर्साता है, तो पहले कथन में दिया था, कि लैप्टॉप निर्मान कं अपनियों ने हाली में लैप्टॉप की कीमतों में वृद्धी की है, और second कथन आपका दिया गया था, कि सरकार ने हाली में लैप्टॉप पर सुल्क बढ़ाया है, तो आपका कथन दो कारण है, और कथन एक इसका परभाव है, तो option C हम लोग देखेंगे, तो option C आपका यह आपका भारत और नेपाल के बीच हरी जंडी दिखा कर रवाना किया गया था, option B आपका यहाप एक करेक्ट एंसर होगा, next question आपका यहाप रहा था, कि भारत ने दोनों देशों के बीच मजबूत और दिर्द कालिक, साज़दारी के निर्मान के लिए चल रहे, परियासों क तहर निम्नलिकित में से किस देश को 75 एंबुलेंस और 17 स्कूल बसे वो उपहार में दी है, तो गाली में बांगला धेश को भारत ने 75 एंबुलेंस और 17 स्कूल जो बसे हैं वो उपहार में दी थी, तो बांगला देश आपका करेक्ट एंसर होगा, next question आपका यहाप रहा थ नेक्स्ट आपका एक जनवरी 2006 को रभी वार था तो एक जनवरी 2010 को सबता का कौन सा दिन होगा तो यह आपका सुक्रवार होगा और यह जो आपका फरास इप में भी पूछा गया था तो सुक्रवार आपका करिक्ट एंसर हो इसके बाद फिर से आपका एक रिजनिंग से प्रेशना है था, जो की कोडिंग डिकोडिंग से आए था, यदि किसी निश्चित भासा में एक्टिब को एडियू जे डबलू ए के रुप में कोडित किया जाता है, तो उस कोड को, इफेक्ट को कैसे कोडित किया जाएगा, तो सुरू की है तो देखे हाली में कासी यातरा सबसीडी यूजना जो है न ये करनाटक राज जी के द्वारा सुरू किया गया है तो करनाटक आपका करेक्ट एंसर होगा जून 2022 में भारत ने निमने लिखीत में से किस देश के साथ जो है कॉमन वेल्थ डिप्लोमेटिक अकैडम प्रोग्राम की घोशना की है तो देखे हाली में भारत ने जो है किस देश के साथ तो ये आपका यूनाइटिड किंग्डम देश के साथ जो है कॉमन वेल्थ डिप्लोमेटिक अकैडमी पर प्रोग्राम की घोशना की है तो यूके आपका यहापर एंसर होगा नेक्स्ट को आपनी ने IAF के हेलिकॉप्टरों के लिए ADS की आपूरती है तू एक बिलारुसी कंपणी और उसकी सहाय कंपणी के साथ एक समझाता ग्यापन पर हस्ताचर किया है तो देखें यह जो आपका हिंदुस्तान Aeronautics Limited है ना यह IAF के हेलिकॉप्टरों के लिए ADS की आपूरती है एक बिलारुसी कंपणी और उसकी सहाय कंपणी के साथ जो है हाले में समझाता ग्यापन पर हस्ताचर किया है तो हिंदुस्तान Aeronautics Limited आपका करेक्ट एंसर हो नेक्स्ट कोश आपके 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 नारी को नमन नाम से एक नई योजना सुरू किया है तो देखें न आपके निमनलीखित में से किस जीले में जो है डॉक्टर संपूर्ना नंद अस्पोर्ट्स स्टेडियम में एक कारिक्रा में जो है अठार सो कडूर रुपे के योजनाओं का उध्यातन और सिलान्याश किया है तो यह आपका मेरट जीले में किया है तो आप्सन डी आपके आपके करेक्ट एंसर होगा नेक्स्ट कोशा आपका याप रहा था कि किस संस्थान ने जो है इंडिया ज बूमिंग गीग एंड प्लाटफॉर्म एकोनॉमिक सिर्सक के रूप में जो है वो रिपोर्ट जारी किया है तो देखे हाली में नीती आयोग के द्वारा इंडिया बूमिंग गीग एंड प्लाटफॉर्म एकोनॉमिक सिर्सक के रूप में जो है एक रिपोर्ट जारी किया गया है तो नीती आयोग आपका करेक्ट एंसर होगा नेक्स्ट कोशा आपका याप रहा था कि निम्न लिखित में से कौन सी राज्य सरकार सिंगल एंटी मल्टी टा पर एक एजुकेशन टाउंसी बनाने की योजना बना रही है तो देखिया हाली में उत्तर परदेश राज्य के सरकार ने जो है सिंगल एंटी मल्टीपल एक्जिट के विचार पर एजुकेशन टाउंसी बनाने की योजना बना रही है तो उत्तर परदेश आपका करेक्ट नेक्स्ट कोशन निमने लिखित में से कौन सा भारत का सबसे छोटा केंदर सासीद परदेश है, तो देखे यह जो आपका लच्छे दीप है, तो लच्छे दीप आपका करेक्ट अन्सर होगा, नेक्स्ट कोशन आपका याप रहा था, कि चात्र परहस्तितिगी के लिए एक न पारा लांच किया गया है, तो option B आपका correct answer होगा, next question आपका या पराता कि भारत के कितने राज्ये बांगलादेश के साथ जो है, वो सीमा साजा करते हैं, तो बांगलादेश के साथ भारत के 5 राज्ये जो है, वो सीमा साजा करते हैं, तो option B पांच आपका correct answer होगा, निम्नल इ जो national currency है ना वो आपका policy जलोटी है तो option C जलोटी आपका यहाँ पर correct answer होगा उसके बाद आपका पूछा गया था कि कौन सा उत्तर परदेश का एक लोग प्रिये सास्तरे नेते है तो देखें यह जो आपका कथक है ना यह आपका उत्तर परदेश का एक लोग प्रिये सास्तर नेते है तो कथक आपका correct answer होगा निमनल इखित में से किसके पास लोग सबासतर को अस्थागित करने की सकती है तो देखें भारत के रास्टपदी के पास जो है लोग सबासतर को अस्थागित करने की सकती है तो भारत के रास्टपदी आपका correct answer होगा नेक्स्ट कोश आपका आप एक correct answer होगा वास्कोडिगामा का मगबरा यानि जो दफन अस्थान है ना वो भारत के निमनलिकित में से किस अस्थान पर इस्थान पर इस्थान है तो देखे वास्कोडिगामा का जो मगबरा ये जो आपका भारत के ये आपका कोची यानि केरल में इस्थान है तो कोची Wings of Fire, यह किसकी आत्म कता है, तो देखे Wings of Fire, यह Dr. A.P.J. अब्दुलकलाम की आत्म कता है, तो Dr. A.P.J. अब्दुलकलाम आपका यहाँ पर करेक्टेंसर होगा, नेक्स्ट अब रहाता है कि Global Warming का अपेचित परिणाम पूछा गया था, यानि एक्सपेक्टेड रिजल्ट पूछा गया था, तो देखे, Global Warming से जो आपके समुद्र के अस्थर में व्रिद्धी भी होता है, तटिये रेखा में परिवर्तन भी होता है, और फसल पैटर्न में परिवर्तन भी होता है, तो Option A, All of These आपका यहाँ पर एक करेक्टेंसर होगा, नेक्स्ट आपका यहाँ है, कोशन आपका दिया गया था, हिंदी में, जिसमें आपको पूरे अनुछेत को पढ़कर, 66-70 तक जो वो उत्तर देना था, तो मैंने पूरा पैसेस पढ़ लिया, उसमें पूछा गया था, कि आज कर पढ़े लिखे, जो नव वीवक है, वो वि उसके बाद कोशन नमर 67 की बात कर लें, तो इस परकार के विवार से हुए हमारे साथ कैसे रह पाएंगे, तो इसका जो एंसर होगा, वो उप्सन D आपका चला जाएगा, ठीक है, नेक्स्ट आपका विदेश में जो बसे बच्चों को वैपार अरिवर्तन के लिए कौन दो करते हैं, तो यह जो आपके किस लिए, तो जंग हसाई से बचने के लिए जो यह नहीं करते हैं, तो ऑप्सन B आपका यहाँ पर करेक्ट अंसर होगा, नेक्स्ट कोशन आपका यहाँ पर रहा था, कोशन नमर 70 की बात कर लें, तो बच्चे की सिकायत है कि दो पीडियों का यह जो आपका ऑप्सन D जिनोंने भी नहीं लगाया है, उनका यहाँ पर सही हो जाए, प्रीबियस जो आपके D.I. से प्रेशन पूछे गे थे, अब हम लोग G.K के प्रेशन को देख लेते हैं, तो जजिया फिट से लगाने वाले मुगल सासक का नाम लिखना था, तो अंग्रेज के द्वारा जो आपका रेलवे सुरू किया गया था ना, वो सबसे महतपूर्नी योगदानों में से एक माना जाता है, तो रेलवे आपका करेक्टेंसर होगा, पंच तंत्र की कथाएं किसके द्वारा लिखी गई थी, तो देखें पंच तंत्र की जो कथाएं ये विस्नु सर्मा के द्वारा लिखा गया था, उपसन डी आपका करेक्टेंसर होगा, गौतम बुध ने सारनाथ में अपना पहला उब्देश, ये जो एक किस लिए दिया था, तो देखें गौतम बुध ने जो सारनाथ में अपना पहला उब्देश है ये धर्म चक परतन मुर्दर आपका correct answer होगा, next question आपका last question है, निमनल इखीत में से किस सासा के दर्बारी कवी जो है, यह आपके हरी शेन थे, तो देखे हरी सेन जो थे ना, यह समुद्र गुपत के दर्बारी कवी थे, तो option B, समुद्र गुपत आपका correct answer होगा, तो सभी 100 question को जब मैंने solve कर लिया है, तो आपको 100% accurate answer की भी दिया है, तो अगर वीडिया अच्छी लगी हो, तो वीडियो को जब लाइक जरू कर दिजेगा, और किसी भी exam का real analysis पाने के लिए, चैनल को subscribe जरू कर दिजेगा, और यदि आपको इसका पीडियाप चाहिए, तो म टेलिग्राम का link आपको description में provide कर दूँगा, आप वहाँ से easily इसका PDF ले सकते हैं, तो मिलते हैं, next video में तब तक thank you, all the best.